नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel ABS classes पे। दोस्तों यहाँ पे अपन पढ़ने जा रहे हैं हिंदी का महत्वपूर्ण चैप्टर, महत्वपूर्ण अलंकार, भ्रांतिमान अलंकार तथा संदेह अलंकार में अंतर। दोनों अलंकार को अपन को एक साथ पढ़ना है क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट यह इस टॉपिक के नाम से ही डरते हैं। जैसे भ्रांतिमान मतलब भ्रम हो जाना, संदेह मतलब भी भ्रम हो जाना, तो फिर क्यों यहाँ इसको अलग अलग किया गया है। बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट करते हैं सर इन दोनों के अलंकार को आप अंतर बता दीजिए, तो यहाँ पे मैं आपको अंतर बताने जा रहा हूँ। चैनल में नए हो तो एक बार चैनल कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस, ताकि नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। तो चलिए देखते हैं भ्रांतिमान अलंकार को समझते हैं। यहाँ पे अपन को डायरेक्ट कोई भी, मैं आपको यहाँ पे परिभाषा से संबंधित कोई भी फालतू की जो लंबी चौड़ी बातें हैं वो सब चीज़ें बताने वाला नहीं, बिल्कुल डायरेक्ट मुद्दे की बात करता हूँ, क्या कैसे आपको समझना है और कैसे आपको लिखना है, ठीक है। तो चलिए पहचान कैसे करना है, समझकर, जानकर, मानकर, मानी, भ्रमवश, भ्रम, ऐसे कुछ शब्द यदि मिलते हैं आपको तो भ्रम भ्रांतिमान अलंकार है, ठीक है। संदेह अलंकार में की, या, अथवा, तथा, एवं, ये सब चीजें जहां पे ज्यादा से ज्यादा यूज किए जाते हैं संदेह अलंकार वहां पे हो जाता है। चलिए देखते हैं उदाहरण, इसके बाद समझते हैं आगे। उदाहरण, मुन्ना मम्मी के सिर पर देख देख दो चोटी, भाग उठा भय मानकर सिर पर सापिन लोटी। एक छोटा सा प्यारा सा मुन्ना रहता है, बच्चा रहता है, और वो मम्मी के सिर पर देखता है। जब मम्मी के सिर में बाल को देखता है तो वह बोलता है कि मम्मी मम्मी देखिए आपके सिर पे जो चोटी है, ठीक है, आपको मतलब जो चोटी है, चोटी को देख के और वह भाग उठता है और बोलता मम्मी आपके सिर पे सांप लौट रहा है, सांप लौट रहा है। भाग उठा भय मान मानकर सिर पर सांपिन लोटी, मतलब कि मम्मी आपके सिर पर सांप लौट रहा है, और इस प्रकार मुन्ना कह के और भाग जाता है। मुन्ना मम्मी के सिर पर देख देख दो चोटी, भाग उठा भय मानकर सिर पर सांपिन लोटी। मतलब कह रहा है कि मम्मी आपके सिर पर वह चोटी को देखता है, ठीक है, यहाँ पे चोटी को देख रहा है लेकिन सांप समझ रहा है, तो ये भ्रमा भ्रांतिमान अलंकार है। ये क्लियर कह रहा है वो कि जो चोटी है, चोटी को वह क्या समझ रहा है, वह सांप समझ रहा है, ठीक है, ये भ्रांतिमान अलंकार है। मैं आपको संदेह अलंकार बताता हूं एक बार, फिर संदेह अलंकार से अपन दोनों को अंतर देख, देखना है कि अंतर क्या है। देखिए संदेह अलंकार क्या होता है। संदेह से आपको है कि मतलब कि मन में आपको मनसा, मतलब कि जो आपको भ्रम होता है, ठीक है, भ्रांतिमान में हो गया। संदेह में क्या है, चलिए देखिए, सारी बीच नारी है कि नारी बीच सारी है, सारी ही की नारी है कि नारी ही की सारी है। थोड़ा सा इसके आगे और है, लेकिन इतना ही आपको लिख देना, कोई दिक्कत नहीं। चलिए अपन कनेक्ट करते हैं पहले। सारी बीच नारी है कि नारी बीच सारी है, मतलब यहाँ पे कह रहा है कि जो मतलब जब दुर्योधन, अच्छा दुशासन, हाँ ठीक है जो भी है, तो जब साड़ी खींचता है तो साड़ी खींच खींच के और जब वो चिल्लाती है, ठीक है, तो वो साड़ी खींच खींच के और परेशान हो जाता है, इतना साड़ी निकलते जाता है, कृष्ण जी की लीला है। तो वहाँ पे वो यह कहता है कि ये हमें समझ नहीं आ रहा है कि ये सारी के बीच में नारी है कि नारी के बीच में सारी है, और सारी ही नारी है कि नारी ही सारी है। ये इतना भ्रम में हो जाता है, इतना सारा साड़ी खींच खींच के इकट्ठा कर देता है, इकट्ठा इतना कर देता है कि उसको ये समझ में नहीं आता कि यहाँ पे ये जो लेडीज है, ठीक है, नारी जो है ये सारी बन चुकी है कि सारी नारी, मतलब इतना लिपट जाता है, अ, सारी उस नारी के कि उसको दिख ही नहीं पाता है कि ये नारी है कि सारी है। ठीक है, तो यहाँ पे अब, अब कनेक्ट कैसे करना, अंतर क्या है मेन, देखिए यहाँ पे भी है उसको भ्रम है, मतलब संदेह है, यहाँ पे भ्रम है। अब कैसे, देखिए यहाँ पे उसको सीधे क्लियर हो जाता है कि मम्मी जो चोटी आपकी है वो सांप के समान है, सांप लौट रहा है, डायरेक्ट यहाँ पे पता चल रहा है। लेकिन यहाँ पे अभी भी भ्रम है, उसको अभी भी भ्रम है कि सारी नारी है कि नारी सारी है, सारी ही नारी है कि नारी ही सारी है, उसको क्लियर पता नहीं चलता, लास्ट तक भी पता ना चले, वहां संदेह अलंकार होता है, संदेह अलंकार होता है। इसके बाद मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है, एक छोटा सा और है, यह शशि है अथवा कमल है मुख मंजू, मतलब यहां पे कह रहा है, चलिए इसको तो यदि समझना है तो यहां पे मैं आपको समझा रहा हूं, यह शशि है अथवा कमल है मुख मंजू। यहां पे आपको लग रहा होगा कि मतलब इसको कह क्या रहा है, तो देखिए वो कह रहा है कि यह शशि है, मतलब आपका चंद्रमा है या कमल है, उसको क्लियर पता नहीं है। यहाँ पे या वो जो है वो चंद्रमा है या कमल है, या कमल है या चंद्रमा है, चंद्रमा है कमल है, कमल है चंद्रमा है, मतलब उसको क्लियर नहीं हो रहा है, संदेह हो रहा है, तो वहां पे आपको संदेह अलंकार होगा, संदेह अलंकार होगा। इसको रटने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, और जिसको पढ़ना होगा तो मेरे रूम आके, मेरे घर आके ऑफलाइन कोचिंग भी इसका पढ़ लेना, कोई दिक्कत नहीं है, इतने फैक्ट से अच्छे से समझा दूंगा। तो ये हो जाएगा आपका भ्रांतिमान अलंकार और संदेह अलंकार में महत्वपूर्ण अंतर, जो कि पूरी दुनिया इससे परेशान है। बहुत सारे स्टूडेंट कि भ्रांतिमान अलंकार और संदेह अलंकार में क्या अंतर है।
तो यहाँ पे आपका ये हो जाएगा भ्रांतिमान और संदेह अलंकार का अंतर। ठीक है, वीडियो कैसा लगा एक बार कमेंट कर दीजिएगा। समझ यदि नहीं आता तो भी आप दोबारा वीडियो को देखिए, मैं पूर्ण रूप से विश्वास करके कहता हूं कि आपको समझ आएगा ही आएगा। बाकी के जो अलंकार हैं, रूपक अलंकार, उत्प्रेक्षा अलंकार, अतिशयोक्ति अलंकार, अन्योक्ति अलंकार, सब चीज पूरे वीडियो अपलोड है चैनल पे। हिंदी का पूरा का पूरा क्वेश्चन नौवीं से लेकर बारहवीं तक का सभी सब्जेक्ट का क्वेश्चन चैनल पे अपलोड किया जाता है। और डेली का डेली जो भी दिक्कत हो आप कमेंट सेक्शन पे कमेंट कर दीजिए, अगला वीडियो आपको वो उसका मिल जाएगा। जो भी पेपर होता है, प्री बोर्ड हो ले लीजिए, रिवीजन टेस्ट ले लीजिए, वार्षिक पेपर ले लीजिए, अर्धवार्षिक, तिमाही, छमाही जो भी होता है सभी के आपके इसमें सॉल्व कराए जाते हैं। चैनल में नए हो तो एक बार चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और कर लीजिए बेल आइकन प्रेस, ताकि नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। वीडियो कैसा लगा एक बार जरूर कमेंट कर दीजिएगा और दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।